In how many ways can 3780 be expressed as a product of two numbers? देखो क्वेश्चन में क्या कह रहा है, आपको बताना है कि इसको प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स में कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं। देखो इसका मेथड क्या होता है, सिंपली होता है total number of factors, total number of factors and divided by two. मैं आपको पहले क्वेश्चन सॉल्व करके बताता हूं, फिर मैं ये भी बताऊंगा ये आता कहां से है। जैसे यहां पे अगर आप फैक्टर की बात करोगे तो 3780 टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स निकालने के लिए आप क्या करोगे, इसको प्राइम फैक्टर्स में ब्रेक करोगे। तो आप क्या लिख सकते हो, 378 इंटू टेन, टेन का वैल्यू क्या लिख सकते हो इसको, टू इंटू फाइव। अब इसको डिवाइड करोगे तो एक फैक्टर टू कॉमन होगा, तो इंटू एक टू निकाल लो, टू से डिवाइड करोगे तो कितना होगा, ये टू थर्टी सिक्स है तो ये एटीन वन बच जाएगा, तो एटीन फिर से तो यहाँ पे नाइन, तो आपको ये मिल गया। अब वन एट नाइन है, ये थ्री से डिविजिबल है, तो एक फैक्टर थ्री निकाल लो, थ्री से इसको डिवाइड दो करोगे तो ये कितना आएगा, sixty three, three into six eighteen and three, तो सिक्सटी थ्री। अब आपको ये पता चल गया ये भी थ्री से डिविजिबल है, तो थ्री से कितना आएगा ट्वेंटी वन, तो आप एक थ्री और लिख लो। नाउ अब मिल गया आपको ट्वेंटी वन, इसको आप क्या लिख सकते हो, थ्री और इंटू सेवन। सो आपको यही मिलेगा प्राइम फैक्टर के रूप में स्मॉलेस्ट मल्टीप्लिकेशन। नाउ एक साथ एक्यूमुलेट कर लो सबको, तो आप टू को क्या लिख सकते हो, टू कितनी बार आया, टू टाइम्स, तो यहाँ पे टू लिख लो। थ्री कितनी बार आया है, थ्री टाइम्स, तो आप लिख लो three to the power three. Five कितनी बार आया है, वन टाइम्स, तो फाइव, और सेवन कितनी बार आया है, one time. So total number of factors क्या होगा, यहाँ पे वन एक्सीड करके मल्टीप्लाई कर दो, तो क्या लिखोगे, थ्री इंटू यहाँ पे से फोर इंटू यहाँ से टू और इंटू टू, दैट इम्प्लाई ये वैल्यू कित-, कितना होगा, ये हो जाएगा आपका फोर्टी एट। तो टू के प्रोडक्ट में कैसे लिखोगे, रिक्वायर्ड आंसर क्या होगा हमारा, required answer forty eight and divided by two, that imply twenty four. So हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेकर आपको ये भी बताता हूं कि इसको ये रिजल्ट आता कहां से है और कैसे प्रूफ कर सकते हैं इसको। को एक एग्जांपल ले लो छोटे नंबर से, जैसे एग्जांपल मान लो ये नंबर है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व के फैक्टर को आप कैसे लिखोगे, two to the power two into three.
तो इसका टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कितना हो जाएगा? टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स की बात करोगे तो three into two that imply क्या है, सिक्स। ट्वेल्व को आप यहाँ पे लिख सकते हो, फैक्टर कौन सा होगा, one two three four six and twelve. Total कितने फैक्टर है, सिक्स। अब टू टू के प्रोडक्ट में लिखना है तो आप क्या लिख सकते हो, यहाँ से इसको मल्टीप्लाई कर लो वन से ट्वेल्व को, तो वन इंटू ट्वेल्व आपको क्या देगा, ये ट्वेल्व देगा। टू को सिक्स से मल्टीप्लाई कर लो तो क्या मिलेगा, ये भी ट्वेल्व देगा आपको। और थ्री इंटू फोर को मल्टीप्लाई कर लो तो ये भी आपको क्या देगा, ट्वेल्व ही देगा। सही सो नो? तो जब कभी भी प्रोडक्ट ऑफ टू फैक्टर्स के टर्म्स में एक्सप्रेस करना हो तो आपका मेन प्राइम मोटो क्या होगा कि find total number of factors कितना होगा। जैसे हमने यहाँ पे फाइंड करा और उसको क्या कर देना है, डिवाइड कर देना है टू से। जैसे यहाँ पे फैक्टर सिक्स था तो सिक्स डिवाइडेड बाई टू, तो अल्टीमेटली किसके इक्वल आया था, थ्री वेज में आप प्रोडक्ट लिख सकते थे। सही so no? So thanks for watching the video.